हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। आपका दिल्ली फॉरेस्ट गार्ड का 3 मार्च का FIRST SHIFT का एग्जाम समाप्त हो चुका है। FIRST SHIFT में आपके जितने भी क्वेश्चन अभी तक हमारे पास आए हैं इस वीडियो में मैं आपको कवर कराऊंगा, तो आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहें। हम आपको दोस्तों 100% रियल क्वेश्चन कराते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि आपको यहाँ पर हर एक शिफ्ट का एनालिसिस टाइम टू टाइम देखने को मिल सके। अगर आपका दोस्तों नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होना है तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें, क्योंकि यहाँ से 4 से 5 क्वेश्चन आपके रिपीट हो सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, क्या क्या क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं FIRST SHIFT में। एक क्वेश्चन था, भारतीय रेलवे बोर्ड के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो विनोद कुमार यादव को नियुक्त किया गया है भारतीय रेलवे बोर्ड के सीईओ के रूप में। आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन था, विटामिन ए किसमें संचित होता है? विटामिन ए जो संचित होता है दोस्तों यकृत में होता है, यकृत आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। एक क्वेश्चन था, भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो भारत का अंतिम वायसराय था लॉर्ड माउंटबेटन, आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? तो मर्डेका कप फुटबॉल से संबंधित है, फुटबॉल आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, आपके लिए हेल्पफुल है, फटाफट से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि आपको यहाँ पर हर एक शिफ्ट का एनालिसिस टाइम टू टाइम देखने को मिल जाए। अगर आपका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होना है तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखा करें। एक क्वेश्चन था, अहमदाबाद स्थित अभय घाट किसका समाधि स्थल है? मोरारजी देसाई का समाधि स्थल है अभय घाट, जो अहमदाबाद में स्थित है। नेक्स्ट देख लेते हैं, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 में हुई थी संविधान सभा की पहली बैठक, आपका राइट आंसर था। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, रेडियोधर्मी प्रदूषण मापने की इकाई क्या है? तो रेडियोधर्मी प्रदूषण मापने की इकाई आपकी बेकुरल, ऑप्शन में दे रखा था, बेकुरल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट डे वाले क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं, तो आप अच्छे से पढ़कर जरूर जाएं। इंपॉर्टेंट डे वाले क्वेश्चन 2 से 3 क्वेश्चन आपकी शिफ्ट में रिपीट हो सकते हैं। तो 13 फरवरी को मनाया जाता है विश्व रेडियो दिवस। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए जिसका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होने, ताकि उनको भी पता चल जाए किस टाइप से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं दिल्ली फॉरेस्ट गार्ड का जो पेपर चल रहा है। एक क्वेश्चन था, विश्व आर्थिक मंच 2021 कहाँ आयोजित किया जाएगा? सिंगापुर में आयोजित किया जाएगा विश्व आर्थिक मंच 2021। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, हाल ही में किस बैंक ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना शुरू की है? तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने शुरू किया दोस्तों आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना, आपका राइट आंसर था।
नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? हुमायूं नामा की रचना की थी गुलबदन बेगम ने। गुलबदन बेगम आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, यदि P बराबर छः है, J बराबर चार, L बराबर आठ और M बराबर चौबीस है तो आपको वैल्यू फाइंड करनी थी। M की वैल्यू आपकी चौबीस गुणा J चार डिवाइडेड बाय L आठ प्लस चार, आठ से कट जाएगा तीन बार, आठ तीन चौबीस, तीन की गुणा चार में बारह और चार सोलह आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस टाइप से आपको एक क्वेश्चन सोल्व करना था। आई होप आपके सॉल्यूशन भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, Eleven ratio one forty three proportion fifteen ratio question mark आपको दे रखा था। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की वैल्यू बतानी थी आपको क्या आएगी। तो इसमें क्या कर रखा है, ग्यारह का स्क्वायर यानी एक सौ इक्कीस तो हो गया और ग्यारह की मल्टीप्लाई दो में यानी बाईस इसमें ऐड कर दिया तो आपका आ गया एक सौ तैंतालीस। इसी टाइप से आपको ये करना था, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस और पंद्रह दूनी तीस इसमें ऐड करना था, दो सौ पचपन आपका राइट आंसर था। इस टाइप से आपको ये क्वेश्चन सोल्व करना था। नेक्स्ट देख लेते हैं, मैग्सेसे अवार्ड प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय कौन था? विनोबा भावे था मैग्सेसे अवार्ड प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय, आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था दोस्तों, National Institute of Mental Health and Neuro Sciences कहाँ स्थित है? बेंगलुरु में स्थित है National Institute of Mental Health and Neuro Sciences. एक क्वेश्चन आया था, किस राज्य ने मुफ्त फसल बीमा योजना शुरू की है? तो आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने किया है मुफ्त फसल बीमा योजना शुरू, आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन था, डेयर को हम ये लिखते हैं, री को क्या लिखेंगे? डी पहले स्थान पर है, यहाँ पर सेकंड पर लिख दिया, आर पहले पर है, यहाँ पर सेकंड पर लिख देंगे, ए सेकंड पर है, यहाँ पर फर्स्ट पर लिख दिया, ई यहाँ पर सेकंड पर है, इसे फर्स्ट पर लिख देंगे, आर यहाँ पर सेकंड लास्ट में लास्ट पर लिख दिया, ई यहाँ पर सेकंड लास्ट में लास्ट में लिख देंगे, ए लास्ट में यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर सेकंड लास्ट में लिख दिया, के यहाँ पर लास्ट में है, यहाँ पर सेकंड लास्ट में लिख देंगे, ई आर के ई आपका राइट आंसर था। इस टाइप से आपको ये क्वेश्चन सोल्व करना था। आई होप आपके सॉल्यूशन भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2019 किसे मिला? बजरंग पूनिया को दिया गया राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, आपका राइट आंसर था। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, आधुनिक ओलंपिक खेलों का सर्वप्रथम आयोजन कब हुआ था? अठारह सौ छियासी ईस्वी में हुआ था आधुनिक ओलंपिक खेलों का सर्वप्रथम आयोजन, आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन आया था दोस्तों, किस खेल के साथ कोक शब्द जुड़ा हुआ है? बोट रेसिंग के साथ जुड़ा है कोक शब्द, आपका राइट आंसर था बोट रेसिंग। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, किस प्रसिद्ध खिलाड़ी का जन्मदिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद का जो जन्मदिन है वो राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है, आपका राइट आंसर था।
नेक्स्ट देख लेते हैं, परमाणु की संरचना की वर्तमान अवधारणा किस वैज्ञानिक द्वारा दी गई है? नील्स बोर के द्वारा दी गई है। आपका राइट आंसर था नील्स बोर। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? शिमला में स्थित है केंद्रीय अनुसंधान संस्थान, आपका राइट आंसर था। तो दोस्तों ये थे आपके दिल्ली फॉरेस्ट गार्ड का जो पेपर हुआ है वो आपका 3 मार्च का FIRST SHIFT का, उससे रिलेटेड हमारे पास आपके ये क्वेश्चन आ पाए। मैंने इस वीडियो में आपको कवर कराए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको यहाँ पर हर एक शिफ्ट का एनालिसिस टाइम टू टाइम देखने को मिल जाए। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।